हाई मेरा नम नीराली है और मैं एमदाबाद में रहती हूँ और मुझे बहुत ही मतलब बॉडी पेंग था और मुझे थायरोड चॉपी साल से है तो गोलिया खा रही हूँ कोई फरक नहीं दिख रहा है और आरे भी पॉजिटीव तीम साल से आ कया है और उसमें भी कोई फरक पर्यूपी तो ऑद्नी खेडिव नहीं है मेरी फायल भी ग्यारा बारा हो गही है पर कुछ फरक नहीं पढ़ रहा है कोई भी ऐलोपेठी गो लिया से सब्ही और नहीं पॉक्कर दिखा रहा है पर कुछ फरक हो पढ़ रहा है वहीं का वहीं रहता और होलु 21 घराघ मेराश और आरे में तकलीफ क्या होती थी रुमेंटर अर्थरेडिस में आपको तकलीफ क्या होती थी तकलीफ में यह उता था कि सारे जॉइंट मेरे स्टीफ हो जाते थे और में मुवमेंट नहीं कर पाती थी अपने खुद का काम भी खुद नहीं कर थी फिर स्टीरोइड के भी मैं मेरा माइंड और चेंज होने लगा है पॉजिटिव एनरजी मिल रही है मुझे पैन कैसे है स्टिफनेस कैसे है अभी थोड़ा मतलब एक दी में मुझे काफी चेंज लग रहा है मेरे बॉडी में कि मैं अब मुझे लबता है कि मैं कुछ कर पाऊंगी आगे मेरे जीवन में ज अब में काफी चेंज आएगा ऐसा मुझे लग रहा है तो थैंक यू पॉर रवी सर एंड यूर टीम थैंक्स तो यू अलसो विकास आपने उसब किया अच्छा हमने जो आपको मेडिसिन दिया और अक्टिविटीज बताई उसके किपने देर में आपको पहला चेंज महसु एक दो घंटे में चेंज शिरू हो गया और अभी हम अलमस्स बारा घंटे हो चुके बारा तेरा घंटे हो चुके तो अब आपको एनर्जी लग रही है हाँ अफी अनर्जी लग रही है बढ़ी है तो जो आपको लगता था कि कुछ करने की इच्छा नहीं है ये इवन जो तो अभी वह सारे निकल गया है, मतलब उन्हों नहीं अच्छी तरह से समझाया कि यह सब लाइफ में होता ही रहता है, तो वह सब निकल गया है इसे एक्शिल यह जो सेशन है ना इसे हम पावर कॉंसलिंग सेशन बोलते हैं तो इसमें जो पास्ट के जो भी आता है उसको निकालना होता है तो वह किया हमने आपके साथ तो पावर कॉंसलिंग जनरलिस अब के साथ नहीं किया जाता है बट आपके साथ पेशली किया गया हो नहीं वह उसे मुझे काफी फरक माइन में लग रहा है और सब अच्छा लग रहा है तो अभी आप यह थोड़ा कंटीनू करते रहे हैं एंड रिजल्ट एकदम अमेजिंग रहेगा आपके इसमें राइट सो बेस्त अफ लग थेंक्यू